आज सरूरुन और हम शारें हमनोग पूजा करने हाम आपि हमолों को निकलना है निकलना है कि आप यहां पर यह मननायने कभी निए वीडियób नहुत हब देख़ होगी हमनों वह नहुत है force आपि झार घूमार्णाय करने यूप व способ करने चैनलओ कूशी डीस जाने के लिए हम लोग खाना सब भी खा चुके हैं दोगे लोग को भी खाना देख दियें अब जाते हैं जिलिस और फिर वहां पर चल रहा है बहुत दूर जाना है हम लोग चलते सब्सक्राइब अब हम लोग बहार आ चुके हैं मम्मी आ रही है बस सिंगतर फॉला को बस त्यार हुए गई है यह गाना भी बज़र है पीछे यहां असास तो अब हम चलेंगे जिलिस में सरहुल सर और हुल से मिलके बना है सरहुल सरहुल दो सब्तों से बना हुआ है सर और हुल सर का मतलब सरय या सख्वा फूल होता है वहीं हुल का मतलब क्रांती होता है इस तरह सख्वा फूलों की क्रांती को सरहुल कहा जाता है सरूल पर प्रतिक वर्स के चैतर शुकल पक्ष के तृतिय से सुरू होकर चैतर की पूर्णी मा के दिन संपन होता है या प्रकृति पर्व वसंतृतु में मनाये जाने वाला हम लोगों का प्रमुकतिवार है वसंत रित्यों में जब पेड़ के पत्यों में अपनी पुरानी पत्यों को गिरा कर टैनियों पर ने ने पत्यों लाती है तब सरूल का पर्व मनाया जाता है सरुल पर्व चार दिनों तक मनाया जाता है जिसके सुरुवात चैत्र माह के सुखल पक्ष की तृत्या से होती है और अंग्रेजी माह के अनुसार या पर्व मुख्य रुप से अप्रेल के मा में मनाया जाता है कभी कभी या अंतिम मार्च में मनाया जाता है सरूल पर्व प्रमकरुप से जहार कर राजे में मनाया जाता है इसके अलावा मधप्रदेश, उडिसा, पश्मंगाल में मनाया जाता है आदिवाशी बहुल छेतरों में इसे बड़े ही धुमदाम से मनाया जाता है इस पर्व में पूजा होने के बाद निर्दे के साथ कायन का भी कारकरम किया जाता है सरूल चार दिवाशी पर्वे हैं जो कि तीन दीनों तक चलता है सरूल आदिवाशी यानि हमारे अनुसार इस पर्व के बाद ही नई फसल रभी फसल विशेश कर गेहुं की कटाई पर आरम कर देते हैं इस पर्व के बाद ही आदिवाशी का नव वर्स भी सुरू होता है सरूल पूजा में केकड़ा का बहुत ही महत्वे हैं जिस केकड़ा को देखकर अदिकतर लोग डर जाते हैं उसे हैं पूजारे यानि पाहन फसरा के केकड़ा पकड़ता है और केकड़े को पकड़ के पूजा घर में अर्वा थागा से बांद कर टांग दिया जाता है और जबकि बुवाई की जाती है तब इसका चूण बनाकर गूबर में मिला कर धान के साथ भोया जाता है दर असल ऐसी मानियता है कि जिस तरह केकड़े के असंख्या बक्चे होते हैं ठिक उसी परकार धान की बालिया भी असंख्या होंगी सरहुल में सफेद में लाल पाड़ वाली साड़ी का अलगी महत्वा है महिला है सफेद में लाल पाड़ वाली साड़ी पेहनती है और निर्ते करती है सफेद पवित्रता और शालिंता का प्रतिक है जबकि लाल संगर्स का सफेद सिंग भूंगा तथा लाल बुरू भूंगा का प्रतिक माना जाता है इसलिए सरना जंडा में सफेद और लाल रंग होता है आपको आया और हमनों के साथ फोटो के चानेल लग रहा था तब ही अचानक से पीछे सब लोग होने लगा और डाउन से होते होते सब लोग पीछे होने लगा और जुलिस के लाम लोग ऐसे ही जा रहे था आगे सब लोग नास्ते नास्ते जा रहा था हुआ हुआ है कर दो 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 कर दो, कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि मेंचल को वे एंग बख़ग हो अीजए पॉड़ वरा बादिश रपाधिन जॉचम छाईए मार जाघर एंग ंपिल एंग पिलार नाधिन और पन्याधिन जादिन बखरी आपकाश कर दो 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 कर दोगल लादरा बेहा भारम झाल लादर, प्र opáल रादर लादर जाखो लॉगष नहांदा झाल थे एता हूंदा झाल जाखो एता हुआँ हुआए झाल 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 झाल